ये सिर्फ एक फिल्म नहीं बल्कि हिंदुस्तान के इतिहास की गौरवमयी गाथा है। नमस्कार, मैं Kamal Sharma Kishor और आप देख रहे हैं मेरे साथ फ़िल्म रिव्यू। आज हम बात करने जा रहे हैं 3 जून को रिलीज होने वाली यशराज प्रोडक्शन, आदित्य चोपड़ा द्वारा निर्मित और डॉक्टर चंद्र प्रकाश द्विवेदी द्वारा निर्देशित फ़िल्म Samrat Prithviraj. यह फ़िल्म यूँ कहिए कि यह फ़िल्म नहीं बल्कि हमारे इतिहास का एक ऐसा पन्ना है, सुनहरा अध्याय है जिसको हम सबको देखना चाहिए। हम भी इसी, क्योंकि जैसा कि इस तरफ चारों तरफ माहौल था कि फिल्म ऐसी है, हम लोग एकदम न्यूट्रल माइंड से गए और फिल्म देखी और फिल्म देखकर क्या मिला आइए आपको बताते हैं। यह फिल्म 2 घंटे 16 मिनट लंबी है और इस फिल्म का संगीत दिया है शंकर एहसान लॉय ने। इस फिल्म को स्टोरी, स्क्रीन प्ले, डायलॉग और निर्देशन सब किया है डॉक्टर चंद्र प्रकाश द्विवेदी ने। ये डॉक्टर चंद्र प्रकाश द्विवेदी वही हैं जिन्हें हम सब चाणक्य के नाम से जानते हैं। ये फिल्म जो बनाई गई है वो महाकवि चंद्रबरदाई द्वारा रचित महाकाव्य पृथ्वीराज रासो पर बनाई गई है और Samrat Prithviraj चौहान की गाथा इस फिल्म में दिखाई गई है। akshay kumar मेन लीड में है, उनका साथ दिया है manushi chillar ने। फिल्म में संजय दत्त हैं, आशुतोष राणा हैं, साक्षी तन्वर है, सोनू सूद है और इसके साथ हैं हमारे मानव विज। ये फिल्म पूरी तरह से एकदम यूँ मानिए कि भारतीय इतिहास को, खासकर पूरी राजपुताना या राजपूतों के गौरव इतिहास को दर्शाती है और यह फिल्म आपको बहुत आकर्षित करेगी। ये फिल्म बहुत अच्छी है। मान akshay kumar बिल्कुल अपने रोल में जमे हैं, दमदार है। हालांकि ये लोग मान सकते हैं कि जो Samrat Prithviraj थे उनका वजन ज़्यादा था, लेकिन akshay kumar थोड़ा स्लिम ड्रिम है, लेकिन ये कहीं कोई मायने नहीं रखता। और जब फिल्में देखते हैं तो फिल्म देखते टाइम ये आपके मन में भी नहीं आता। मेरे हिसाब से akshay kumar ने फिल्म में एकदम न्याय किया है और मेहनत भी की है। ये फिल्म बनाते वक्त फिल्म में मुख्य किरदार में वो है, संयोगिता की भूमिका में है मिस वर्ल्ड रह चुकी manushi chillar. manushi chillar का इससे अच्छा डेब्यू हो ही नहीं सकता था। उन्होंने मेहनत की है, बहुत अच्छे डायलॉग उनके हिस्से में आए हैं और जिस तरह से वो बोलती हैं, जिस तरह से अपने आप को प्रेजेंट करती हैं, वाकई में ही वो सराहनीय है और मुझे लगता है कि हिंदी फिल्मों में उनका भविष्य उज्जवल है। इसके बाद और बाकी किरदार की बात करें तो फिल्म में कहना काका के नाम से मशहूर हमारे संजू बाबा हैं और संजू बाबा अपनी उम्र के हिसाब से और अपने जो उन्हें किरदार दिया गया था उसमें वो बिल्कुल जमे हैं। सोनू सूद चंद्रबरदाई के रोल में है और वो भी बिल्कुल अपनी, यूं कहिए कि सारे जितने भी एक्टर हैं उन्होंने अपने हिसाब से और अपने जो किरदार उनको दिया गया उस पर काफ़ी मेहनत की है। फिल्म में एक बड़ा मुख्य रोल है जयचंद का। जयचंद जिसको यूं मानिए कि बड़ा मुश्किल था, लेकिन आशुतोष राणा जैसे मंझे हुए कलाकार ने इसको बखूबी अंजाम दिया और बहुत ही खूबसूरती के साथ एक जो उनको देखते ही जो गुस्सा आता है वो अपनी भूमिका में एकदम जमे हैं। उनकी पत्नी के रूप में है साक्षी तन्वर, हालांकि रोल छोटा है लेकिन फिर भी उनकी परफॉर्मेंस दमदार है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण किरदार है, फिल्म का जो खलनायक है मोहम्मद गोरी, उसके रूप में मानव विज, जी हाँ मानव विज हमारे मोहम्मद गोरी बने हुए हैं। हालांकि मुझे लगता है कि इससे बेटर ऑप्शन हिंदी फिल्मों में या हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में हो सकते हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने अपने हिसाब से, हालांकि उनके ज़्यादा हाव भाव नहीं आए हैं, मुझे लगता है फिल्म में बस एक थोड़ी सी अगर ये हो जाता तो शायद Samrat Prithviraj का और ज़्यादा होता, क्योंकि मुझे लगता है कि जब तक खलनायक दमदार ना हो तो नायक दमदार थोड़ा कम लगता है। फिल्म में मुझे एक ये था, फिल्म का जो म्यूजिक है वो अच्छा है, कुछ गाने गुनगुनाने लायक हैं। फिल्म के डायलॉग बड़े दमदार हैं, जो डायलॉग हैं उसका श्रेय जाता है डॉक्टर चंद्र प्रकाश द्विवेदी जी को, और उन्होंने बड़ी ही अच्छी तरीके से अपनी बात रखी है। फिल्म की अगर बात करें ओवरऑल, आपको देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए? बिल्कुल देखनी चाहिए। इससे अच्छा मौका नहीं होता जब एक फिल्म को बड़ी मेहनत के साथ डॉक्टर चंद्र प्रकाश द्विवेदी जो निर्देशक हैं, उन्होंने 18 साल का रिसर्च है इस फिल्म में, तो उनकी मेहनत है जो साफ झलकती है। ये फिल्म आपको जरूर देखनी चाहिए और मेरे पास कोई एक भी कारण ऐसा नहीं है कि फिल्म आपको नहीं देखनी चाहिए। फिल्म खूबसूरत है, शॉर्ट है, ज़्यादा लंबी नहीं है, 2 घंटे 16 मिनट की है, तो आप इतना आसानी से स्पेयर कर सकते हैं। और फिल्म की जो एक खूबसूरती है कि हर बात अच्छी अच्छी तरह समझाया गया है। कुछ सीन है जो बहुत ज़्यादा प्रभावित करेंगे, खासकर फिल्म का जो क्लाइमैक्स है उसमें आपको अफसोस होता है, लेकिन साथ में ही आपका अपना हमारे हिंदुस्तान का जो इतिहास है उसको देख के आपको गौरवान्वित भी महसूस होते हैं। और जो फिल्म से आप जब निकलते हैं तो एक अच्छे नोट पे निकलते हैं कि हाँ हमारे मतलब हमने आज कुछ अच्छा देखा। फिल्म को मेरे हिसाब से, मेरी तरफ से अगर मैं रेटिंग की बात करूं तो मैं 5 में से 3.5 स्टार दूंगा। 3.5 स्टार इसलिए कि फिल्म अच्छी है, बहुत अच्छी। हाफ स्टार जो एक्स्ट्रा दिया है मैंने, फिल्म का म्यूजिक मुझे ठीक लगा तो उसकी वजह से मैं 3.5 स्टार दिए हैं मैंने, इसी उम्मीद के साथ कि हमारे हिंदुस्तान की गौरव गाथा एक बार फिर से मौका मिला है जो पहले पर्दे पर आई है, तो इस मौके को मत गवाइएगा, फिल्म जरूर देखिएगा। आज के लिए बस इतना ही, आगे फिर मिलेंगे, नमस्कार।